एवं प्यारे बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे प्रयोगात्मक अध्याय पाँच का शेष भाग। इसके पहले वाले भाग में हम पढ़ चुके हैं कि मापक बनाने या मापक प्रदर्शित करने की तीन विधियाँ, कथन मापक, ठीक है, कथन मापक, उसके बाद प्रदर्शक भिन्न। आज हम लोग पढ़ेंगे उसको, दोनों को हम पढ़ चुके हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे रेखा चित्र विधि। मित्रों, जिसको सिर्फ कॉपी कंप्लीट करना हो वो सिर्फ वही चीज़ें लिखेगा जो इसमें लिखा हुआ आपको दिख रहा है। बाकी समझने वाले बच्चे सभी चीज़ों को समझने का प्रयास करेंगे। तो रेखा चित्र विधि आज हम लोग पढ़ते हैं। इस विधि द्वारा दिए गए कथन मापक या प्रदर्शक भिन्न को गणितीय आधार पर हल करके मापक रेखा की लंबाई ज्ञात कर लेते हैं। तत्पश्चात अपनी सुविधा के अनुसार मापक रेखा बनाकर उसके, मित्रों ये उफक लिखा हुआ है, इसको आप उसके पढ़िएगा, इसमें पाई आप लगा दीजिएगा, उसके होगा। उसके प्राथमिक तथा द्वितीयक या जिसे गौण भाग कहते हैं उसमें विभाजित कर लेते हैं, ठीक है। और मापक बनाने के लिए प्रमुख पैमाने की जानकारी जरूरी है मित्रों, क्योंकि मापक के समय कुछ चीज़ें आपको जानकारी होना चाहिए। ये पैमाना कभी-कभी इसकी जरूरत पड़ेगी, कभी क्या सब में जरूरत पड़ेगी इसकी, ठीक। आप देख सकते हैं, आप वो देख सकते हैं किन पैमानों को आपको याद करना है। वो है जो कि पहला नंबर है एक मील बराबर क्या होता है, एक मील बराबर होता है तिरसठ हज़ार तीन सौ साठ इंच और एक मील बराबर होता है सत्रह सौ साठ गज, ठीक है। इसी तरह एक गज बराबर तीन फीट या छत्तीस इंच या नब्बे सेंटीमीटर, ठीक है मित्रों। एक गज बराबर तीन फीट भी होता है, छत्तीस इंच भी होता है, नब्बे सेंटीमीटर भी होता है। मित्रों ये सब अलग अलग है, ऐसा नहीं जोड़िएगा कि तीन फीट छत्तीस इंच नब्बे सेंटीमीटर, नहीं। एक गज बराबर तीन फीट, एक गज बराबर छत्तीस इंच, एक गज बराबर नब्बे सेंटीमीटर, अलग अलग इकाइयों में अलग अलग दूरी होती है। जैसे एक मील बराबर तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंच या एक मील बराबर सत्रह सौ साठ गज, ठीक है। इसी प्रकार जो है आगे के जो है एक फुट बराबर बारह इंच और एक फुट बराबर तीस सेंटीमीटर भी होता है। अगला है एक किलोमीटर बराबर एक हजार मीटर होता है और उसी एक हजार मीटर को अगर सेंटीमीटर में बना लेते हैं तो एक किलोमीटर बराबर हो जाता है एक लाख सेंटीमीटर। तो ये अत्यंत महत्वपूर्ण है, ठीक है। सबसे ज़्यादा आपका जो इस्तेमाल करेंगे आप एक लाख सेंटीमीटर, या अगर इंच में जो इस्तेमाल करेंगे वो आप करेंगे जो है इसको तिरसठ हज़ार तीन सौ साठ इंच, ठीक है। इन दोनों को आप जरूर याद रखिएगा। तिरसठ हज़ार तीन सौ साठ इंच एक मील बराबर होता है या एक किलोमीटर बराबर एक लाख सेंटीमीटर, ये दोनों जरूर याद रखिएगा। बाकी सब जो है थोड़ा बहुत भी याद होगा तो चलेगा काम।
ठीक है, एक मीटर बराबर होता है सौ सेंटीमीटर। ठीक है, आगे एक फरलांग बराबर होता है दो सौ बीस गज, या उसी को हम जो है एक फरलांग बराबर हो गया उन्यासी सात हजार नौ सौ बीस इंच। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले पेज में। एक मील बराबर होता है आठ फरलांग या एक दशमलव छः जीरो नौ किलोमीटर। एक कदम बराबर होता है मित्रों तीस इंच या दशमलव पचहत्तर सेंटीमीटर। मित्रों ये भी आप लोग याद रखिएगा, ये भी महत्वपूर्ण है। एक कदम का मापक जो होता है वो तीस इंच या पचहत्तर सेंटीमीटर होता है। ठीक है, मापक के प्रकार। मित्रों मापक के कई प्रकार होते हैं, लेकिन यहाँ पर हम जो है प्रमुख तीन प्रकारों का अध्ययन करेंगे जो कि इस प्रकार हैं। ठीक, पहला नंबर है सरल मापक, दूसरा है समय मापक, तीसरा है तुलनात्मक मापक। मित्रों सरल मापक देख ले, देख सकते हैं। सरल मापक, सबसे पहले सरल मापक को इस प्रकार हम लिख सकते हैं। सरल मापक वह सीधी रेखा है जिस पर मानचित्र पर मापक के अनुसार धरातलीय दूरी को प्रदर्शित किया जाता है। मित्रों इसी सरल मापक को बनाते हुए हम एक उदाहरण दे देते हैं। जैसे मान के चलिए दो तरीके हो सकते हैं, या तो कथन मापक दिया गया हो या फिर प्रदर्शक भिन्न दिया गया हो। मापक बनाने के लिए अगर प्रदर्शक भिन्न भी दिया गया है तो उसको आपको कथन मापक में बदलना ही होगा। इसलिए सबसे इजी तरीका कथन मापक से होगा, बाकी प्रदर्शक भिन्न दिया गया है तो आपको सबसे पहले उसको कथन मापक में बदलना होगा, तभी आप जो है सरल मापक बना सकते हैं, चाहे सरल मापक हो कोई भी मापक। ठीक है, तो उदाहरण आपका जो इस प्रकार है, कथन मापक एक सेंटीमीटर प्रति चार किलोमीटर के लिए एक सरल मापक की रचना कीजिए जिस पर दूरी किलोमीटर एवं मीटर में दिखाया गया हो। ठीक है मित्रों, तो इसको हम लोग जो है इस तरह इसको हम लोग समझते हैं। आपको हम चित्र दिखाएंगे, उसके बाद तरीका बताएंगे किस तरह आपको इसको बनाना है। चलिए, किस तरह इसको हल करना है। ठीक है, चलिए मित्रों आप चित्र में देख रहे हैं, हमने इस प्रश्न को इस तरह हल किया हुआ है, आपको समझा देते हैं। एक सेंटीमीटर पर चार किलोमीटर, ये है कथन मापक जो दिया गया है, और उसी को हमको मापक रेखा पे प्रदर्शित करना है। ठीक है, आप देख सकते हैं कोई भी मापक रेखा को प्रदर्शित करने के लिए जैसे प्रश्न में आपको दिया गया है, मापक रेखा को किलोमीटर में दिखाना है कि मीटर में दिखाना है, किन भागों को किलोमीटर और मीटर दोनों में दिखाना है, ये आपके प्रश्न में बताया होगा। ठीक है, आप देख सकते हैं एक सेंटीमीटर चार किलोमीटर, तो इसका सामान्य अर्थ क्या होगा कि एक सेंटीमीटर मानचित्रीय दूरी प्रदर्शित करती है चार किलोमीटर भूमि की दूरी को। बच्चों इसको हमने आपको पहले भी समझाया हुआ है कि एक सेंटीमीटर पर चार किलोमीटर का मतलब क्या होगा, एक सेंटीमीटर जो छोटी दूरी है वो मानचित्रीय दूरी होगी और जो बड़ी दूरी है वो होगी भूमि की दूरी।
तो यही है कि एक सेंटीमीटर मानचित्रीय दूरी प्रदर्शित करती है चार किलोमीटर भूमि की दूरी को, या चार किलोमीटर भूमि की दूरी को हमने एक सेंटीमीटर मानचित्र में प्रदर्शित किया है, या चार सेंटीमीटर जमीन की दूरी को हमने मानचित्र में एक सेंटीमीटर द्वारा प्रदर्शित किया है। ठीक है, तो चलिए आपको इसी प्रकार लिखना है। क्योंकि एक सेंटीमीटर मानचित्रीय दूरी प्रदर्शित करती है चार किलोमीटर भूमि की दूरी को। अब यहाँ उसके बाद जो है मित्रों आपको अपनी सुविधा के अनुसार करना है, जितनी रेखा पर आपको इसको प्रदर्शित करना होगा प्रयास ये कीजिएगा वही लंबाई आप लीजिएगा जो आपकी कॉपी में सुटेबल हो, आपके लिए सुविधाजनक हो, आपके लिए आसानी हो। जैसे इसमें हो गया आठ सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर, बारह सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर। मित्रों पंद्रह से ज़्यादा मत लीजिएगा क्योंकि उसके बाद दिक्कत होगी आपको, क्योंकि कॉपी बहुत चौड़ी नहीं होती, आप भी परेशान होंगे। तो इससे अच्छा है कि आपको जो सबसे इजी लगे, जो सबसे आसान लगे, वही दूरी आप लेकर उसको आप प्रदर्शित कर दीजिएगा, जिस पे खास करके पूर्णांकों में किलोमीटर प्रदर्शित हो। ऐसा ना हो कि आधा आधा ढाई ढाई हो जाए, ऐसा मत करिएगा। तो जैसे सीधी सी बात है, हम 10 सेंटीमीटर पर इसको प्रदर्शित कर रहे हैं। तो अब आप देख सकते हैं एक सेंटीमीटर मानचित्रीय दूरी जब चार किलोमीटर भूमि की दूरी को प्रदर्शित कर रहा है तो 10 सेंटीमीटर मानचित्रीय दूरी प्रदर्शित करेगी दस गुणे चार बराबर चालीस किलोमीटर जीडी को या ग्राउंड डिस्टेंस या भूमि की दूरी को। मित्रों इस दूरी को आप अपनी इच्छा से लेंगे, ध्यान दीजिएगा। ठीक, जैसे इसी को हम अगर आठ सेंटीमीटर की रेखा पर अगर आठ सेंटीमीटर मानचित्रीय दूरी लेते तो ये आठ चौक बत्तीस किलोमीटर हो जाता, बारह लेते तो बारह चौक अड़तालीस किलोमीटर हो जाता, पंद्रह लेते तो पंद्रह चौक साठ किलोमीटर होता। अंतर आपको करना क्या है कि जितने पे आप लिखेंगे उतनी ही सेंटीमीटर की आप एक रेखा खींचेंगे। ठीक है, जैसे हमने खींचा हुआ है। मित्रों आप देख सकते हैं चित्र में 10 सेंटीमीटर पे हमने दिखाया है तो 10 सेंटीमीटर पे 4 किलोमीटर के अनुसार में 40 किलोमीटर ही हम दिखा पाएंगे। अगर 12 सेंटीमीटर पर लेते तो बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस किलोमीटर हमको दिखाना होता। ठीक, तो चलिए अब आप देख सकते हैं तो हमने एक 10 सेंटीमीटर की रेखा खींच ली है। इस पे हमको कितना दिखाना है, 40 किलोमीटर। अब 40 किलोमीटर दिखाने के लिए हम चाहे मित्रों इसको 10-10 किलोमीटर के चार भागों में बांट दें, ठीक है, चाहे 8-8 किलोमीटर के पांच भागों में बांट दें। ठीक, अब आप देख सकते हैं हमने इसमें किया क्या है, 8-8 किलोमीटर के पांच भागों में हमने बांट दिया है। मित्रों किसी रेखा को बराबर भाग बराबर भागों में बांटने का ये सबसे जो आसान तरीका होता है वो यही होता है कि उस रेखा के सबसे पहले आप कोई कोण बना दीजिए, छोटा कोण, बहुत बड़ा भी ना हो, मान के चलिए थर्टी डिग्री का कोण बना देते हैं। रेखा को खींच लेते हैं और उसके एक किनारे पर हम थर्टी डिग्री का कोण बना देते हैं। थर्टी डिग्री हो गया, ट्वेंटी डिग्री हो गया, फोर्टी फाइव हो गया, बहुत बड़ा मत बनाना है।
तो हम आसान समझते हैं, आप थर्टी बना दीजिए और उसी को उल्टा करके आप यहाँ भी आप एक कोण बना दीजिए। वही कोण होना चाहिए मित्रों, जो कोण यहाँ हो वो कोण यहाँ भी हो, ठीक। तो ऊपर और नीचे उस रेखा पे हम कोण बना देते हैं। जब कोण बना दिए तो कोई भी दूरी आप जो है, हालाँकि पटरी और प्रकार का प्रयोग करेंगे, चाहे पटरी का भी प्रयोग करेंगे या तो चांदे का प्रयोग करेंगे, अगर चांदे से भी कोण बनाते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है। तो पटरी को लेकर आप चाहे यहाँ पर आप एक एक दो दो इंच करके बराबर इसको चार पांच भागों में आप काट दीजिए, ऊपर और नीचे, लेकिन ध्यान रहे कि दूरी आपकी बराबर वही होनी चाहिए, इतना हो कि रेखा आपकी बराबर भागों में बढ़ जाए। इसके लिए भलाई इसी में है कि आप लोग रेखाओं का बराबर भाग करना आप लोग सीख लीजिएगा, ठीक। तो चलिए हम यहाँ पर या तो प्रकार में कोई दूरी भरें, इधर काट लेते हैं, इधर काट लेते हैं, इधर काट लेते हैं, इधर काट लेते हैं, कोई भी दूरी भरकर अगर हम जैसे ऐसे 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 अगर काट लेते हैं पांच भागों में, वही दूरी से हम आप यहाँ रखेंगे तो यहाँ से आप ऐसे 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 पांच भागों में आप काट लेंगे। अंत में सबसे अंतिम वाली दूरी को बिल्कुल किनारे मिलाएंगे, इधर इसमें किनारे मिलाएंगे, बाकी सब भागों को सामने सामने आप मिलाकर रेखाओं को आप पांच भागों में विभाजित कर सकते हैं। तो इसमें मित्रों आपको ध्यान देना है कि जो पहला खाना होगा उसको आप जीरो से शुरू करेंगे। जीरो, एक खाना आपका, अब आप समझ सकते हैं पांच खाने पे हमने 40 किलोमीटर दिखाया है, तो एक खाना आपका 8 किलोमीटर को प्रदर्शित करेगा। तो आठ आठ पहले वाले भाग पे आप जीरो लिखेंगे, फिर उसके बाद आठ लिखेंगे, फिर दूसरे पे 16 किलोमीटर, फिर 24 किलोमीटर, फिर 32 किलोमीटर। यानी इसमें आपका एक भाग जो है आपका 40 किलोमीटर पूरा नहीं दिखाया जाएगा और एक भाग आपका इधर बचा रहेगा, जो जीरो से हमने अंतिम जीरो आपने किनारे से शुरू किया है, तो इधर जो है पहले वाले भाग पर हमको उसी किलोमीटर को हमको मीटर में भी दिखाना है, ठीक है। तो एक भाग आठ किलोमीटर को दिखा रहा है, आप देख सकते हैं। तो एक सीधे लिखेंगे एक किलोमीटर बराबर होता है एक हजार मीटर, तो आठ किलोमीटर में होगा आठ हजार मीटर। अब मित्रों आठ हजार में जो पहले खाने को है, जो पहला खाना है इस जीरो से इस तरफ वाला आप देख सकते हैं, तो इस पे आपको आठ किलोमीटर दिखाना है। तब आप इसको चाहे दो दो हजार के चार भागों में बांट दीजिए, चाहे चार चार हजार के दो भागों में। तो मित्रों हमने इसको इजी समझकर चार चार हजार के दो भागों में बांटा है। बांटने का तरीका वही है, एक कोण वही तीस अंश वाला यहाँ भी बना दीजिए आप, उसके बाद दो भागों में काट लीजिए, इसको भी नीचे से दो भागों में काट लीजिए, ये दो भागों में बंट गया, ठीक है। तो एक भाग में हम लिखेंगे पहले भाग पर चार हजार और दूसरे भाग पर आठ हजार, ठीक है। तो ये हो गया आपका सरल मापक द्वारा प्रदर्शित करना, ठीक। तो हम उम्मीद करते हैं मित्रों ये आपकी समझ में आ गया होगा।
ठीक, इसी तरह जो है अगर कथन मापक नहीं है, अगर उसमें प्रदर्शक भिन्न दिया गया है तो उसको भी हम कथन मापक में बदलेंगे, बाकी तरीका सेम होगा। मित्रों समझना है तो इस तरह समझ लीजिए, अगर आपको समझ में नहीं आता है, केवल कॉपी कंप्लीट करना होगा तो आप इसको सेम इसी तरह आप उतार लीजिएगा, लेकिन ध्यान रखिएगा कि ये बांटने का तरीका आपका जो है वो गलत नहीं होना चाहिए, अर्थात रेखाएं आपकी नाप जोख कर बराबर बांटी होनी चाहिए। ठीक है, चलिए तो ये हो गया आपका कथन मापक से प्रदर्शक भिन्न में बदलना। और दूसरा प्रश्न आपका है जो कि प्रदर्शक भिन्न से जो है हम उसको बदलेंगे, प्रदर्शक भिन्न पर के आधार पर हम मापक रेखा बनाएंगे। आप देख सकते हैं दूसरा उदाहरण जो है वो है एक प्रदर्शक भिन्न एक बटे दो लाख को मापक रेखा द्वारा प्रदर्शित कीजिए जिस पर दूरी मीटर, किलोमीटर एवं मीटर में प्रदर्शित की गई हो। तो इसको हम इस तरह हल करेंगे मित्रों, आपको हम ये दिखाते हैं। मित्रों चित्र में आप देख रहे हैं, अब इसको जो है आप देख रहे हैं ये है प्रदर्शक भिन्न आर एफ, ठीक है, एक बटे दो लाख। ठीक है, अब इसको हमको फिर से अपने हमने बताया है कि कथन मापक में बदलना होगा, तो कथन मापक में बदलने का तरीका हम इसके पहले भाग में बता चुके हैं। तो इसको जो कथन मापक में बदलेंगे तो यही आएगा एक सेंटीमीटर पर दो किलोमीटर। तो बाकी आप पुराने प्रश्न की तरह आप इसको भी हल कर सकते हैं। एक सेंटीमीटर एमडी अर्थात मानचित्रीय दूरी प्रदर्शित करती है दो किलोमीटर जीडी को। ठीक है, तब इसको हम अपनी सुविधा के अनुसार 10 सेंटीमीटर की रेखा पर हमने प्रदर्शित किया है। तो इस तरह 10 सेंटी, जब एक सेंटीमीटर 2 किलोमीटर को प्रदर्शित कर रही है तो 10 सेंटीमीटर कितने किलोमीटर को प्रदर्शित करेगी, 20 किलोमीटर को। 10 गुणे दो बराबर 20 किलोमीटर भूमि की दूरी को अर्थात जीडी को। अब आप देख सकते हैं, अब हम उसी बीस दस सेंटीमीटर की रेखा खींचेंगे, उसके बाद उस पर हमको 20 किलोमीटर आपको दिखाना है। तो इसको भी हम जैसे 20 किलोमीटर है, चाहे 5-5 किलोमीटर के चार भागों में आप दिखा दीजिए, चाहे 4-4 किलोमीटर के दो भागों में दिखा दीजिए, चाहे 10-10 किलोमीटर के चार, सॉरी, 4-4 किलोमीटर के पांच भागों में, या 5-5 किलोमीटर के चार भागों में, या 10-10 किलोमीटर के दो भागों में। ठीक है, तो हम आराम से इसको मित्रों आप देख रहे हैं चित्र में, तो इसको हमने दिखाया है चार चार किलोमीटर के पांच भागों में। ठीक है, आप देख रहे हैं एक हमने 10 सेंटीमीटर की रेखा खींची है, इधर 30 डिग्री या कोई भी कोण हमने बनाया है और वही कोण इधर भी बनाया है। गोला प्रकार में या पटरी रखकर हमने जो है इसको बराबर भागों में इसको काट लिया है, क्योंकि हमको पांच भागों में अगर बांटना है तो पांच भागों में हमने काट लिया है इसको। इधर भी नीचे भी उसी दूरी को पांच भागों में उसी अनुसार काटा हमने। उसके बाद अंत में पहले वाले भाग पे किनारे से, इधर किनारे अंतिम भाग को भी किनारे से, बाकी बीच वाले भाग को जस्ट जो है अपने सामने वाली रेखाओं से हमने मिला दिया। तो मित्रों ये हमारी रेखा, चूंकि जब भी आप देखेंगे आपकी ये रेखा बटनी चाहिए, ये रेखा आप देख सकते हैं एक भाग, ये हो गया पहला एक भाग, दो भाग, तीन भाग, चार भाग, पाँच भाग। तो रेखा आपकी ये बटनी चाहिए, बीच वाली रेखा, ठीक है। और बीच वाली रेखा हमेशा आप सीधी खींचेंगे। बहुत से बच्चे ऐसे करते हैं, तिरछा खींच देते हैं, कभी कोई ऐसे बना दिया ऐसे चौकोर, उसके बाद एक रेखा तिरछा खींचकर उसको बांट दिए ऐसे ऐसे करके। ऐसा आपको नहीं करना है, आपको रेखा सीधे खींचनी है, बाकी कोण बनाते हुए वो आपको आगे लेके जाना है, ठीक है। रेखा आपकी सीधी होनी चाहिए। तो मित्रों इसमें हम आपको जो पांच भागों में दिखाए हैं, तो पांच भागों में अगर हमने 20 किलोमीटर दिखाया है तो एक भाग आपका 4 किलोमीटर दिखाएगा। तो ठीक है, तो लिखेंगे उसी प्रकार से। पहले वाले भाग को हम जीरो से शुरू करेंगे, जीरो तो चार चार किलोमीटर, चार आठ बारह सोलह, ठीक है। एक भाग आपका हमेशा खाली रहेगा, यानी सोलह तक ही पहुंचेगा। एक भाग आपका हमेशा उसमें कमी आपको दिखा दिखती रहेगी, और वो जो कमी है उधर उस भाग पर जो हम पहले वाले भाग पर उस पर हम मीटर में प्रदर्शित करेंगे। मीटर में प्रदर्शित करने के लिए आप देख सकते हैं एक भाग चार किलोमीटर को प्रदर्शित कर रहा है, तो एक किलोमीटर बराबर एक हजार मीटर, तो चार किलोमीटर में चार हजार मीटर, ठीक है। तो चार हजार मीटर हम इस पे दिखा दिए हैं। पहले वाले भाग को हमने जो है पुरानी विधि से हमने दो भागों में बांट लिया है, उसके बाद दो भागों में बांटकर पहले भाग पे हमने दो हजार, दूसरे पे चार हजार। आपको लिखना होगा इधर हो गया किलोमीटर और इधर हो गया मीटर, ठीक है मित्रों। तो उम्मीद करते हैं ये चीज़ समझ में आया होगा। थोड़ा सा हार्ड जरूर है, थोड़ा सा हार्ड है, लेकिन बशर्ते आप लोग जब मन लगाकर समझेंगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक। बशर्ते यही है कि आपके दूसरा तरीका आप अपनाकर पहले आप रेखाओं को बराबर भाग करना आप सीख लीजिए, ये मुख्य चीज़ है, ठीक। चलिए आगे हम देखते हैं, अब समय मापक हम लोग पढ़ेंगे। ये हमारे दो प्रश्न हल हो गए, हम लोग सरल मापक पढ़ चुके हैं। अब दूसरा जो है, दूसरा तरीका हम इसमें पढ़ेंगे मापक रेखा को समय मापक, ठीक है। रेखा चित्र विधि में एक सरल मापक हम लोग पढ़ चुके हैं, जो दूसरा है वो है समय मापक। समय मापक वह सीधी रेखा है जिस पर गतिशील साधनों द्वारा निश्चित गति से चलने पर किसी दूरी को पार करने में लगने वाले समय को अंकित किया जाता है। इस मापक की सहायता से मानचित्र पर प्रदर्शित किन्हीं दो स्थानों के बीच की दूरी को भूमि पर पार करने में लगने वाले समय को बिना किसी गणितीय परिकलन के ज्ञात किया जाता है। अर्थात समय को इसको हम अभी तक हम किलोमीटर और मीटर में प्रदर्शित करते थे रेखा पर, अब हम इसमें हम क्या करेंगे, घंटे और मिनट को प्रदर्शित करेंगे, ठीक है, हल करने के बाद। तो आप देख सकते हैं इसमें भी वही चीज़ आपको दिया जाएगा, या तो कथन मापक दिया जाएगा या प्रदर्शक भिन्न दिया जाएगा।
और हमको करना क्या है, बदलने के लिए प्रदर्शक कथन मापक, अगर प्रदर्शक भिन्न है तो उसको भी हमको बदलने के सबसे पहले कथन मापक में बदलना होगा। ठीक है, कुछ प्रक्रिया इसमें सरल मापक की है, थोड़ा सा बाद में हम अंतर कर लेंगे। तो जहाँ पर हम जो है दूरी को किलोमीटर और मीटर में प्रदर्शित किए हैं, वहीं पर हम जो है उसी मापक रेखा रेखा पर घंटे और मिनट में हम प्रदर्शित करते हुए समय मापक की रचना करेंगे। ठीक है, तो चलिए एक अगला प्रश्न है, कथन मापक एक सेंटीमीटर पर चार किलोमीटर के लिए एक समय मापक की रचना कीजिए जिस पर दूरी घंटे एवं मिनट में दिखाया गया हो, जबकि सेना की गति 20 किलोमीटर प्रति घंटा है। ठीक है, तो चलिए इसको हम लोग इस तरह हल करेंगे, आपको हम समझा देते हैं इसको भी। आप इसको देख सकते हैं मित्रों, कथन मापक दिया गया है और समय मापक की रचना करनी है। कथन मापक हो गया एक सेंटीमीटर पर चार किलोमीटर और गति दे गई है, दी गई है आपके प्रश्न में 20 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, तो वहां भी तरीका वही अपनाएंगे जो हम लोग रेखा चित्र विधि में अपनाते हैं, सॉरी सरल मापक विधि में। इसमें हम लिखेंगे चूंकि एक सेंटीमीटर मानचित्रीय दूरी या एमडी प्रदर्शित कर रही है चार किलोमीटर जीडी को, फिर उसके बाद अपनी सुविधा के अनुसार हम लेंगे गिनती, लेकिन हाँ ध्यान इतना रहे कि अंत में जो हमको समय बराबर दूरी बटे चाल करना है, अर्थात घंटे हमको निकालना है, तो यहाँ पर वही गिनती हम लें और गुणा करने पर हमारी वही गिनती ये आए जो हमारी जो ये चाल दी गई है, गति दी गई है, उससे बट जाए, उससे कट जाए, कहने का मतलब। ठीक है, अब इसमें हम 10 सेंटीमीटर भी ले सकते हैं, 15 सेंटीमीटर भी ले सकते हैं। तो फिलहाल हम 10 सेंटीमीटर लिए हैं, तो हो गया हमारा जो है 40 किलोमीटर। तो हमको करना क्या है, अब हमारी दूरी पता चल गई और चाल ये है 20 किलोमीटर प्रति घंटा। तो अब हमको निकालना रचना की फी करनी है समय मापक की। तो समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। मित्रों आप देख सकते हैं हमने सूत्र लिख दिया है, समय बराबर दूरी बटे चाल। दूरी हमने निकाल लिया है 40 किलोमीटर बटे चाल हमारी दी गई है 20 किलोमीटर, तो हमने काट कर इसको निकाला गया है 20 किलोमीटर पे हमारा उत्तर आ गया है 2 घंटे समय, अर्थात 40 किलोमीटर चलने में 20 किलोमीटर प्रति घंटा चाल से चलने वाली सेना को कितना लगेगा, 2 घंटे। अब हमको करना क्या है, 2 घंटे को हमको जो है एक 10 सेंटीमीटर की रेखा पर हमको दिखाना है। तो हमने मित्रों ये एक 10 सेंटीमीटर की रेखा खींच ली है। फिलहाल हमारी रेखा यहाँ छोटी हो सकती है, लेकिन जब आप लोग खींचिएगा तो उसको नाप कर ही आप लोग खींचिएगा। ये है 10 सेंटीमीटर की रेखा हमारी।
इसको हमने अब 10 सेंटीमीटर पर हमको दो घंटे दिखाने हैं तो पुराने तरीके से हमने 10 सेंटीमीटर की रेखा को हमने दो भागों में बांट दिया है, एक एक घंटे हमको दिखाना है। तरीका वही अपनाएँगे, कोई भी कोण उधर बनाइए इधर बनाइए, दो भागों में इसको बांटिए, दो भागों में इसको बांटिए, बाकी ये सब चीज़ें आपस में आप मिला दीजिए, ठीक है। तो ये तरीका हो गया बांटने का। तो यहाँ हम लिखेंगे, फिर जीरो से शुरू करेंगे, जीरो लिखेंगे, एक लिखेंगे। लेकिन हमने ये भी आपको बताया है कि एक खाना आपका या एक भाग हमेशा आपका इसमें दिखाया नहीं जाएगा, और उसके जो पहले भाग पे हमको उसी में घंटा भी दिखाना है और घंटे से छोटी इकाई मिनट होती है, तो जीरो के पहले हम मिनट दिखाएँगे और जीरो के बाद घंटा दिखाएँगे। तो ये एक घंटा हो गया। अब बाकी इस वाले भाग पे हम एक घंटे बराबर होता है कितना मिनट, एक भाग कितने को प्रदर्शित कर रहा है, एक घंटे को, क्योंकि हमने दो भागों में बांटा है और दो घंटे हमारा समय है, ठीक। तो एक घंटा बराबर होता है साठ मिनट। तो अब पहले भाग पे हमको साठ मिनट दिखाना है। अब इसमें हम चाहें तो पंद्रह पंद्रह मिनट के चार भागों में बांट कर दिखा दें, बीस बीस मिनट के तीन भागों में, या आधे आधे घंटे के दो भागों में हम बांट कर दिखा सकते हैं, ठीक है। तो हम इसमें पंद्रह पंद्रह मिनट के चार भागों में हमने बांट के दिखाया है। तब पहले वाले भाग को आपको चार भागों में आपको बांटना है पुरानी तरीके से। अभी तक होता है हम पूरी रेखा को बांटते हैं, अब आपका जो पहला भाग होगा उसको आपको बांटना है। तो बस तरीका वही है, कोई कोण उधर जो बना हुआ है वही कोण इधर भी बना दीजिए, बस चार भागों में बांट दीजिए, इधर भी इधर भी। तो बाकी आपका ये मिलाते जाइए, जब मिला लेंगे तो आपका चार भागों में बटी जो रेखा है, एक भाग जो है पंद्रह मिनट को प्रदर्शित करेगी, दूसरा भाग तीस मिनट को, तीसरा पैंतालीस मिनट को, चौथा भाग अंतिम साठ मिनट को। तो ये हो गया मित्रों, इधर हमने मिनट में दिखा दिया, इधर हमने घंटे में दिखा दिया, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। अगर एक बार में समझ नहीं आता है तो कई बार आप लोग सुनिए। हालांकि ये वीडियो मित्रों लंबा हो जाएगा, इसलिए आप लोग परेशान मत होइएगा, क्योंकि इसमें हम अगला वीडियो अब नहीं बना पाएंगे। इसी में आपको हमको इसको भी पढ़ना है और तुलनात्मक मापक भी पढ़ना है। अगला प्रश्न है मित्रों, 10 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलने वाली एक सेना के लिए एक समय मापक की रचना कीजिए जिस पर दूरी घंटे एवं मिनट में प्रदर्शित किया गया हो, जबकि प्रदर्शक भिन्न एक बटे दो लाख है। ठीक है, बस वही पुराना तरीका इसमें अपनाएंगे। सबसे पहले प्रदर्शक भिन्न को हम बनाएंगे किसमें, कथन मापक में। ठीक है, आप इसको देख सकते हैं मित्रों, हमने इसको किस तरह हल किया है। आप देख रहे हैं प्रदर्शक भिन्न हो गया है एक बटे दो लाख। कथन मापक में अगर बदल लेंगे तो एक सेंटीमीटर पर दो किलोमीटर आएगा। तो बाकी वही चीज़ें हम लिखेंगे, चूंकि एक सेंटीमीटर मानचित्रीय दूरी प्रदर्शित करती है दो किलोमीटर भूमि की दूरी को, यहाँ हमने पंद्रह किलोमीटर सेंटीमीटर में दिखाया गया है, क्योंकि पंद्रह सेंटीमीटर में दिखाने पर जो है हमें इजी लगता। तो पंद्रह सेंटीमीटर मानचित्रीय दूरी प्रदर्शित करेगी तीस किलोमीटर को, ठीक है, पंद्रह दूनी तीस किलोमीटर को। अब तीस किलोमीटर ये हमारी दूरी आ गई और समय हमारा दिया गया, और चाल हमारी दी गई है दस किलोमीटर प्रति घंटा, जैसा कि प्रश्न में दिया गया है। तो वही समय को, समय का समय को पैमाने से समय बराबर दूरी बटे चाल होता है। तो दूरी हमारी तीस किलोमीटर और चाल हमारी दस किलोमीटर है, तो दस तिहाई तीस हमने काट कर निकाल लिया तीन घंटे, ठीक है। अब इसी तीन घंटे को हमको जो है इस पंद्रह सेंटीमीटर की रेखा पे प्रदर्शित करना है मित्रों। उसी पुराने विधि से आप इसको प्रदर्शित कर लीजिए, एक पंद्रह सेंटीमीटर की रेखा खींचिएगा आप लोग, जो भी रेखा आप खींचेंगे पटरी से नाप कर खींचेंगे, ठीक है। और उसी पंद्रह उसी पर हमको तीन घंटा प्रदर्शित करना है, तो एक एक घंटे के हम तीन भाग करके इसको दिखा देते हैं मित्रों। तो ये बाकी बांटने का तरीका वही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो तीन भाग में हमने इसको बांट दिया है। पहले भाग में जीरो से शुरू किए, जीरो एक दो, एक खाना बचा हुआ है, एक भाग हमने भी कहा, और जीरो से पहले जो है हम उस पर क्या दिखाएंगे, मिनट, अर्थात एक भाग हमारा एक घंटे को दिखाएगा। तो एक घंटे बराबर होता है कितना, साठ मिनट। तो पहले वाले भाग पर हम साठ मिनट को प्रदर्शित करेंगे। तो यहाँ हम जो है जैसे बता चुके हैं पंद्रह पंद्रह मिनट के चार भाग या बीस मिनट के तीन भाग या तीस मिनट के दो भाग। तो यहाँ हम सबसे इजी तरीका अपनाए हैं और तीस मिनट के दो भागों में हमने प्रथम भाग को प्रदर्शित कर दिया है मिनट में, ठीक है। तो पहले भाग पे तीस मिनट, दूसरे पे साठ मिनट, ठीक है। बिल्कुल तरीका इजी है मित्रों, ये समझ में आ गया होगा तो आ जाएगा, अगर नहीं समझ में आया होगा तो फिर जल्दी नहीं आएगा, या तो आप कई बार सुनिएगा उसको, ठीक है। तो ये हो गया आपका दूसरा सवाल। और तीसरा सवाल जो है, जो हम आगे देखते हैं, उसकी तीसरी विधि है। तीन तरीकों से हम आपको हल करा रहे हैं, क्योंकि जितने तरीके से आपका प्रश्न बन सकता है वो कुछ तरीके हैं, हालांकि बहुत से तरीके हैं, हम इसमें आपको बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं बनवा सकते। तरीके आपसे कई तरीकों से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। अब इसको आप देख सकते हैं मित्रों, अगला उदाहरण जो है ये थोड़ा सा सबसे हटके है। अब आप इसमें देख रहे हैं किन्हीं दो स्थानों के बीच की मानचित्रीय दूरी पाँच सेंटीमीटर तथा उन दोनों स्थानों के बीच की धरातलीय दूरी तीस किलोमीटर है। इसे सरल मापक एवं समय मापक द्वारा प्रदर्शित कीजिए, जबकि सेना की गति है दस किलोमीटर प्रति घंटा। मित्रों ये भी उसी प्रकार है, अंतर क्या है इसमें हमको पहले मापक बना के कथन मापक के रूप में प्रदर्शित करना है। तो आप इसको देख सकते हैं चित्र में, जैसे आपका ये प्रश्न है वैसे ही हम आपको दिखा रहे हैं इसमें, ठीक है। चलिए मित्रों, इस प्रश्न के माध्यम से अगर देखा जाए तो हमें जो है जीडी अर्थात भूमि की दूरी दी गई है तीस किलोमीटर, मानचित्रीय दूरी दी गई है पाँच सेंटीमीटर, तो मापक बराबर होता है एम डी बटे जी टी अर्थात पाँच बटे तीस अर्थात एक बटे छः। एक बटे छः का मतलब एक सेंटीमीटर मानचित्रीय दूरी और छः किलोमीटर आपकी हो गई है भूमि की दूरी को दूरी हो गई है, ठीक है। तो कथन मापक आपका हो गया है एक सेंटीमीटर प्रति छः किलोमीटर, ठीक है, एक सेंटीमीटर प्रति छः किलोमीटर। बाकी तरीका हम वही अपनाएंगे पुराना वाला, इसमें हम लोग लिखेंगे। और आपकी चाल या सेना की गति है दस किलोमीटर, ये भी बगल में हमने लिख लिया है। अब वह तरीका हम वही अपनाएंगे, एक सेंटीमीटर, जैसे हम इसमें चूंकि नहीं लगाए हैं मित्रों, चूंकि आप लोग लगा लीजिएगा, चूंकि एक सेंटीमीटर मानचित्रीय दूरी एमडी प्रदर्शित करती है छः किलोमीटर जीडी को। अब इस पे हमने 10 सेंटीमीटर पे हमने दिखाया है तो 10 सेंटीमीटर मानचित्रीय दूरी प्रदर्शित करेगी 60 किलोमीटर जीडी को। ठीक है मित्रों, तो 60 किलोमीटर आपकी हो गई है दूरी और ये हो गई है चाल 10 किलोमीटर। अब आपको समय मापक खींचना है तो समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, तो साठ बटे दस उत्तर आ गया आपका छः घंटे। ठीक है, अब आपको करना क्या है, दस सेंटीमीटर की रेखा को खींचना है, उस पर हमको छः घंटे दिखाना है। तो उसको बांटने का तरीका वही है, जब 10 सेंटीमीटर की रेखा पर हमको छः घंटे दिखाना है तो उसी 10 सेंटीमीटर की रेखा को हम छः भागों में बांट लेते हैं, एक एक घंटे को हम दिखा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं दस सेंटीमीटर की रेखा है, बांटने का तरीका वही पुराना वाला है, कोई भी कोण ऊपर नीचे बना दीजिए और गोल प्रकार में या पटरी पे कोई दूरी नाप कर इसको जो है अलग अलग भाग काट कर आप छः भागों में काट लीजिए, ऊपर भी और नीचे भी यही छः भागों में आप काट लीजिए। बाकी आप मिला दीजिए इन सबको, तो आपकी जो ये रेखा है मुख्य रेखा, जो भी हम आपको फिर से दिखा रहे हैं, ये है मुख्य रेखा, आपकी छह भागों में बट गई। आप देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच और छः। ठीक, तो बाकी वही चीज़ हम पहले भाग पे हम लिखेंगे जीरो, फिर एक दो तीन चार पाँच तक हम इसमें दिखा पाएंगे। हमने बताया भी है कि एक भाग आपका खाली बचा रहता है, उसको हम नहीं दिखा पाते इसमें। अब देख सकते हैं तो एक खाना आपका एक घंटे को इसमें भी प्रदर्शित कर रहा है, तो एक घंटे बराबर होता है मित्रों साठ मिनट। ठीक है, बगल में लिख दिए हैं पैमाना, हम भी ये लिखे हैं एक घंटे बराबर साठ मिनट है। तो, तो पहले भाग पे हमने साठ मिनट को दिखाया गया है। तो पहले भाग को हम दो भागों में फिर बांट लेते हैं पुरानी विधि से। तो पहले भाग पे तीस मिनट, दूसरे पे साठ मिनट। इसको हम इस तरफ दिखाते हैं और इधर से जब दिखाएंगे मिनट तो उल्टे दिखाएंगे। ठीक है, तीस मिनट साठ मिनट, मिनट ये मित्रों मिनट दिखाया गया है और बाकी ये सब घंटा दिखाया गया है। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। और हम ये भी समझ सकते हैं कि समय मापक रेखा आप लोगों के लिए बहुत ईजी है, बहुत कठिन भी नहीं है, आप इसको आराम से लगा सकते हैं, बना सकते हैं। ठीक है, चलिए अब एक चीज़ और बचा है, वो है तुलनात्मक मापक। इसी में हम उसको भी बता देते हैं मित्रों। ठीक है, कि अलग वीडियो बना दें उसके लिए। ऐसा मित्रों ये आधे घंटे से ज़्यादा हो जाएगा, इसको हम छोड़ देते हैं यहीं पर। ठीक है, अगला हम उस अलग से बना देते हैं। ठीक है, तब तक आप लोग इतना दोनों को आप समझिए। ओके।